हेलो एवरीवन, मैं हूं doctor Ruchika and welcome to creating balance. हम जो भी कुछ खाते हैं वो हमारी फूड पाइप में से होता हुआ पहुंचता है हमारे स्टमक में, और हमारी फूड पाइप और स्टमक के बीच में एक मस्कुलर फ्लैप होता है जिसे हम बोलते हैं लोअर इसोफेजियल स्फिंक्टर। जब हमारा खाना फूड पाइप में से स्टमक में पहुंच जाता है तो ये लोअर इसोफेजियल स्फिंक्टर बंद हो जाता है ताकि स्टमक में से कोई भी एसिड्स वापस हमारी फूड पाइप में ना जा पाए। पर जब कुछ कारणों से ये लोअर इसोफेजियल स्फिंक्टर के मसल्स वीक हो जाते हैं या फिर ये पूरी तरह से क्लोज नहीं हो पाता तो हमारे स्टमक एसिड्स वापस से फूड पाइप में जाने लगते हैं। इस कंडीशन को हम बोलते हैं acidity. और जब acidity काफ़ी लंबे टाइम तक किसी पेशेंट को ऑन एंड ऑफ रहती ही है तो उस कंडीशन को बोला जाता है GERD, यानी कि gastro-esophageal reflux disease. अब GERD एक ऐसी कंडीशन है जिसे काफ़ी हद तक प्रिवेंट किया जा सकता है, पर इसके साथ समय रहते डील करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि जब ये लंबे टाइम तक रहती है तो इससे हमारी फूड पाइप की लाइनिंग वीक हो जाती है और इससे और भी कई तरह की प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। तो आज के इस वीडियो में मैं डिस्कस करूंगी GERD के symptoms के बारे में, इसके कुछ कॉजेज या रिस्क फैक्टर्स के बारे में, और उसके बाद मैं डिस्कस करूंगी आठ ऐसे सिंपल लाइफस्टाइल चेंजेस के बारे में जिनसे कि इसे काफ़ी हद तक प्रिवेंट किया जा सकता है। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। सबसे पहले हम बात करेंगे GERD के causes की या रिस्क फैक्टर्स की। कौन से ऐसे कारण हैं जिनकी वजह से GERD हो सकता है। इनमें सबसे पहले आता है हाइटस हर्निया। हाइटस हर्निया एक ऐसी मेडिकल कंडीशन है जिसमें लोअर इसोफेजियल स्फिंक्टर वीक हो जाता है। उसके बाद कुछ ऐसी मेडिकेशंस हैं, कई तरह की pain killers, anti depressant drugs, sedatives और एंटी हाइपरटेंसिव ड्रग्स कुछ ऐसी हैं जिनकी वजह से GERD हो सकता है। फिर स्मोकिंग और अल्कोहल भी GERD के बहुत बड़े रीजंस हैं। प्रेगनेंसी में भी टेम्परेरीली GERD हो सकता है और जैसे ही प्रेगनेंसी पीरियड ओवर होता है ये अपने आप ठीक भी हो जाता है। इसके साथ ओबीज होना या फिर ओवरवेट होना भी GERD का एक कारण बन सकता है। अब हम बात करेंगे इसके symptoms के बारे में। GERD से रिलेटेड कई सारे symptoms देखे गए हैं। इससे हार्ट बर्न की फीलिंग हो सकती है, चेस्ट पेन या चेस्ट डिस्कम्फर्ट हो सकता है, बैड ब्रेथ हो सकता है। इसके साथ साथ अगर GERD ज़्यादा लंबे टाइम तक रहता है तो इससे हमारे दांतों की आउटर लेयर जो इनेमल होता है वो भी डैमेज हो सकता है। अब हम बात करेंगे कुछ ऐसे लाइफस्टाइल चेंजेस की जिनसे कि हम GERD को प्रिवेंट कर सकते हैं। और इन लाइफस्टाइल चेंजेस में सबसे पहले आ जाता है ट्रिगरिंग फूड्स को अवॉइड करना। ट्रिगरिंग फूड्स वो फूड्स होते हैं जिनसे एक पर्टिकुलर इंसान में acidity ट्रिगर होती है। अब डिफरेंट लोगों के लिए ट्रिगरिंग फूड्स भी डिफरेंट होते हैं, तो आपको ये ऑब्जर्व करना होता है कि कौन से ऐसे फूड आइटम्स हैं जिनसे आप में acidity ट्रिगर होती है और फिर उन फूड आइटम्स को अवॉइड करना चाहिए।
पर कुछ ऐसे फूड आइटम्स हैं जिनसे कॉमनली acidity ट्रिगर होती है, जैसे कि carbonated drinks, tea, coffee, spicy foods, then fatty foods, fried foods, smoking और अल्कोहल, ये भी acidity को ट्रिगर करते हैं। इसलिए आपको अपने केस में कौन से ट्रिगरिंग फूड्स हैं उनका पता लगाना होता है और फिर उन फूड आइटम्स को अवॉइड करना होता है। नेक्स्ट लाइफस्टाइल चेंज है टू ईट स्मॉलर मील्स। जब भी आप ज़्यादा अमाउंट में खाना एक ही बार में खा लेते हैं, उससे आपका स्टमक पूरी तरह से भर जाता है और इस वजह से लोअर इसोफेजियल स्फिंक्टर पर प्रेशर पड़ता है। इससे एसिड रिफ्लक्स और GERD के चांसेस बढ़ जाते हैं। इसलिए आपको कभी भी एक ही बार में ज़्यादा अमाउंट में खाना नहीं खाना चाहिए, बल्कि स्मॉलर मील्स आप फ्रीक्वेंटली ले सकते हैं। नेक्स्ट लाइफस्टाइल चेंज है to never lie down immediately after eating. खाना खाने के इमीडिएटली बाद लेटना या सोना अवॉइड करना चाहिए। एटलीस्ट दो से तीन घंटे का गैप इसमें ज़रूर देना चाहिए। अब ग्रेविटी एक ऐसी चीज़ है जो नॉर्मली एसिड रिफ्लक्स या GERD को होने से रोकती है, पर जब हम खाना खाने के इमीडिएटली बाद लेट जाते हैं तो ग्रेविटी अपना रोल नहीं प्ले कर पाती और इसी वजह से acidity होने के और GERD होने के चांसेस भी बढ़ जाते हैं। इसलिए हमें खाने और लेटने के बीच में कम से कम दो से तीन घंटे का गैप ज़रूर देना चाहिए। और इसी वजह से ये भी सजेस्ट किया जाता है कि आप अपना डिनर हमेशा सोने से दो से तीन घंटे पहले ही कर लें। नेक्स्ट लाइफस्टाइल चेंज है to elevate the head side of your bed. अगर आपको acidity की प्रॉब्लम काफ़ी ज़्यादा है या फिर काफ़ी लंबे टाइम से है तो आप अपने बेड की हेड साइड को, मतलब जिस साइड आप सिर करके सोते हैं, उसको छः से आठ इंच तक एलिवेट भी कर सकते हैं। इसके लिए आप किसी तरह के स्टोन्स या ब्रिक्स का यूज़ कर सकते हैं। इससे भी हम बेसिकली ग्रेविटी को ही यूज़ करने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि जब हेड साइड आपकी रेज्ड होगी तो ग्रेविटी कुछ हद तक सोते समय acidity या GERD होने के चांसेस को कम कर देगी। पर इसके लिए आपको सिर के नीचे एक्स्ट्रा पिलोज रखने की कोशिश नहीं करनी है, क्योंकि इससे सिर्फ आपका हेड रेज होगा, जबकि हमें पूरी अपर बॉडी को रेज करना है। नेक्स्ट लाइफस्टाइल चेंज है to avoid wearing tight clothes. अगर आपको GERD की कांस्टेंट प्रॉब्लम है तो आपको ज़्यादा टाइट क्लोथ्स या फिर टाइट बेल्ट्स पहनना अवॉइड करना चाहिए, क्योंकि इससे स्टमक कॉन्ट्रैक्ट हो जाता है, जिससे एसिड रिफ्लक्स के चांसेस बढ़ जाते हैं। आप कंफर्टेबल फिटिंग के क्लोथ्स पहन सकते हैं। नेक्स्ट लाइफस्टाइल चेंज है टू लूज फैट।
अब ये टिप सबके लिए नहीं है, ये सिर्फ उन लोगों के लिए है जो ओबीज हैं या ओवरवेट हैं, क्योंकि GERD का एक लीडिंग कॉज ओबेसिटी को माना गया है। जब ओबेसिटी होती है या एब्डोमिनल फैट ज़्यादा होता है तो वो हमारे स्टमक को पुश करता है, जिससे गैस्ट्रिक जूसेस हमारी फूड पाइप की तरफ पुश होते हैं। इसी से acidity होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। इसलिए आपको अपने वेट को कंट्रोल में रखने की भी कोशिश करनी चाहिए। नेक्स्ट लाइफस्टाइल चेंज है टू रिव्यू योर मेडिकेशंस। कई सारी ऐसी दवाइयां हैं जिनसे GERD ट्रिगर होता है। इनमें कई तरह के पेन किलर्स आते हैं, एंटी डिप्रेसेंट ड्रग्स आती हैं, सिडेटिव्स आते हैं और कुछ हाइपरटेंसिव ड्रग्स भी आती हैं। इनसे GERD ट्रिगर होता है। तो अगर आपको ऑलरेडी GERD की प्रॉब्लम है या आप इनमें से कोई मेडिकेशन ले रहे हैं तो आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट कर सकते हैं ताकि वो इन मेडिकेशंस को स्विच करके आपको कोई और मेडिकेशन प्रिस्क्राइब कर दें। पर आपको बिना डॉक्टर से कंसल्ट किए अपने आप कोई भी मेडिसिन चेंज करने की कोशिश नहीं करनी चाहिए। नेक्स्ट लाइफस्टाइल चेंज जो है वो भी सबके लिए नहीं है, वो सिर्फ उन लोगों के लिए है जो कि स्मोकिंग करते हैं या जो अल्कोहल यूज़ करते हैं, क्योंकि स्मोकिंग और अल्कोहल से ये देखा गया है कि हमारा लोअर इसोफेजियल स्फिंक्टर रिलैक्स हो जाता है, जिससे स्टमक एसिड्स वापस से फूड पाइप में आने लगते हैं। इसलिए स्मोकिंग और अल्कोहल को जितना हो सके उतना अवॉइड करना चाहिए। अब इन सब पॉइंट्स के साथ-साथ, इन सब लाइफस्टाइल चेंजेस के साथ-साथ ये भी ज़रूरी है कि आप अच्छी नींद लें और अपने स्ट्रेस को मैनेज करें ताकि आप GERD से पूरी तरह से बचे रह सकें। आज के वीडियो में बस इतना ही। Thank you very much for watching.